आज मैं आपके साथ Naira style kurti front button open placket के साथ शेयर करने वाली हूँ, जिसमें मैंने जालीदार लेस यूज़ की है, स्लीव्स में भी डिज़ाइन बनाई है। तो वीडियो में एंड तक बने रहें। हमारा बुटीक कलेक्शन परचेज़ करने के लिए स्क्रीन पर दिखाए गए नंबर पर हमें व्हाट्सअप करें और डेली अपडेट के लिए हमारा नया चैनल सब्सक्राइब कर लें, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। इस कुर्ता डिज़ाइन बनाने के लिए मैंने ये kurti का कपड़ा ढाई मीटर लिया है, जिसका पन्ना 44 इंच है। अब इसकी कटिंग करने के लिए पहले इस कपड़े को पूरा खोलें और इस तरीके से लंबाई में इसे फोल्ड कर लें। देखिए जैसे मैंने दिखाया है, इस तरीके से कपड़े को लंबाई में पहले फोल्ड कर लेना है। लंबाई में फोल्ड करने के बाद अब हम इसको चौड़ाई में फोल्ड करेंगे। अब यहाँ से kurti के लिए पहले स्कर्ट की जो लंबाई है उसके लिए कपड़ा निकालेंगे। स्कर्ट की लंबाई यहाँ मुझे 29 इंच चाहिए, उसमें एक इंच हम ऐड करेंगे और 30 इंच लंबा यहाँ से कपड़ा निकालेंगे। इस निशान को इस तरीके से सीधा कर लें और यहाँ से इस कपड़े को कट करके अलग कर लें। ये हमने kurti के लिए स्कर्ट कट कर लिया है। इस कपड़े की प्रिंट एक तरफा है तो एक पैनल को इस तरीके से घुमाएं और दोनों जो प्रिंट्स हैं एक तरफा कर लें। देखिए दोनों पैनल्स की प्रिंट अब एक साइड है। Kurti के लिए दोनों स्कर्ट फ्रंट और बैक के लिए मैंने कट कर लिए हैं। अब बाकी बचे हुए कपड़े में से हमें टॉप पार्ट कट करना है और स्लीव्स भी निकालनी है। इस बाकी बचे हुए कपड़े को पहले पूरा खोलें। अब हम इसको चौड़ाई में फोल्ड करेंगे। इसे दोबारा से चौड़ाई में फोल्ड करें और इसमें से टॉप पार्ट की लंबाई निकालें। टॉप पार्ट की जो तैयार लंबाई है वो मुझे 15 इंच चाहिए। हाइट के हिसाब से हम 14 इंच भी ले सकते हैं। अगर कम हाइट है तो आप 14 इंच लें और उसमें एक इंच ऐड करें। तो 15 इंच तैयार चाहिए, उसमें मैंने एक इंच ऐड करके 16 इंच पे ये निशान लगाया है। अब हम इस कपड़े को कट करके और अलग करेंगे। बाकी बचा हुआ कपड़ा हम स्लीव्स में काम लाएंगे। अब इस कपड़े में से हमें टॉप पार्ट की कटिंग करनी है। पहले इस तरीके से चौड़ाई में से फोल्ड कर लें साइज़ के हिसाब से। यहाँ 38 चेस्ट साइज़ के लिए मैंने इसे करीब 11 इंच तक फोल्ड किया है। फोल्ड करने के बाद ये साइड से एक्स्ट्रा कपड़ा पहले कट कर लें। अब देखिए ये खुली हुई साइड है, बंद वाली साइड मैंने अपनी तरफ रखी है। बंद वाली साइड इस तरीके से पहले साढ़े तीन इंच पे निशान लगा दें।
और इस निशान के ऊपर इस तरीके से इस बाकी बचे हुए कपड़े को फोल्ड करके रखें जो हम फ्रंट टॉप पार्ट की कटिंग कर रहे हैं। और बाकी जो बचा हुआ बीच का पोर्शन है उसमें हम बॉटम वाला कपड़ा यूज़ करेंगे। ये फ्रंट के लिए हमने कपड़ा फोल्ड करके रखा है और ये हमारा बैक पैनल का टॉप पार्ट है। इनको अच्छे से सेट करने के बाद अब यहाँ से साइज़ के हिसाब से हम मार्किंग करेंगे। शोल्डर लाइन है साढ़े सात इंच, क्योंकि हम यहाँ बॉट नेक बनाएंगे तो फुल शोल्डर लाइन लेनी है। आधा इंच हमें ड्रॉप करना है। उसके बाद आर्म होल लेंथ हमें साढ़े सात इंच पे निशान लगाना है। अब यहाँ चेस्ट लाइन है थर्टी एट, उसका चौथा भाग करें और उसमें सिलाई का ऐड करें और इस तरीके से गोलाई वाला शेप देके आर्म राउंड का निशान लगाएं। गले की चौड़ाई हम चार इंच रखेंगे क्योंकि हमें बॉट नेक बनाना है और आधा इंच जो ड्रॉप किया है उसको शोल्डर स्लोप में इस तरीके से मिलाएं। कमर की साइज़ है यहाँ पर थर्टी टू, उसका चौथा भाग कर लें और उसमें सिलाई का ऐड करके इन दोनों निशानों को इस तरीके से मिला लें। अब यहाँ कमर पर हम एक इंच तक इस तरीके से गोलाई वाली कटिंग करेंगे जिससे कमर की फिटिंग अच्छी आती है। अब हम इन दोनों पैनल्स को एक साथ कट कर लेंगे। देखिए इस तरीके से कटिंग करने के बाद फ्रंट के लिए जो हमने कपड़ा रखा था वो यहाँ से बंद है तो उसको कट करके अलग-अलग कर लें। अब बैक में हम गले की चौड़ाई चार इंच रखेंगे और गले की जो लंबाई है वो डेढ़ इंच रखेंगे और यहाँ पर दोनों निशानों को मिलाकर बॉट नेक का शेप दें और बैक पैनल में नेक की कटिंग कर लें। अब जो फ्रंट के लिए हमने पैनल्स कट किए हैं उसमें हमें इस तरीके से एक इंच अंदर की तरफ फ्रंट कटिंग कर लेनी है। ये फ्रंट आर्म राउंड की कटिंग है। टॉप पार्ट के दोनों पैनल्स हमने कट कर लिए हैं। अब जो बीच का हिस्सा है वो हम बॉटम वाले कपड़े में से निकालेंगे। तो देखिए इस तरीके से मैंने सेम साइज़ की लंबाई ली है और इसकी चौड़ाई मैंने छः इंच रखी है क्योंकि साढ़े तीन इंच पे तो हमने निशान लगाया था, आधा इंच सिलाई में जाएगा और दो इंच हमने प्लेकेट के लिए लिया है।
इसमें मैंने एक पट्टी में सीधी लाइन ली है और एक में आड़ी लाइन ली है, सिर्फ पैटर्न को थोड़ा यूनिक लुक देने के लिए। आप दोनों सीधी लाइंस में भी या दोनों आड़ी लाइंस में भी ले सकते हैं। टॉप पार्ट की कटिंग हो चुकी है, स्कर्ट भी हमने कट कर लिया है। अब हम स्लीव्स की कटिंग करेंगे। बाकी बचे हुए कपड़े को इस तरीके से फिर से चौड़ाई में फोल्ड करें, इसे दोबारा से फोल्ड करें। स्लीव्स की जो चौड़ाई है वो हम यहाँ पर साढ़े नौ इंच रखेंगे। आपको अपनी साइज़ के हिसाब से इसे फोल्ड करना है। अब स्लीव्स की लंबाई हम यहाँ पर पहले बारह इंच पे निशान लगाएंगे। खुली हुई साइड से साढ़े तीन इंच ड्रॉप करके इस तरीके से स्लीव कैप का शेप दें। यहाँ एल्बो लेंथ तक जो स्लीव ओपन साइज़ है वो मैंने छः इंच रखी है, उसमें सिलाई का ऐड कर लिया है। अब इन दोनों निशानों को इस तरीके से मिलाएं और स्लीव की यहाँ पर पहले कटिंग कर लें। स्लीव्स की कटिंग करने के बाद अब यहाँ पर बीच का एक छोटा सा कट लगा दें और स्लीव को इस तरीके से खोल कर यहाँ पर हम पहले फ्रंट कटिंग कर लेंगे। एक इंच अंदर की तरफ इस तरीके से स्लीव में भी फ्रंट कटिंग कर लें और फ्रंट कटिंग के टाइम ये ध्यान रखें कि स्लीव का जो कपड़ा है आमने सामने होना चाहिए। ये फ्रंट कटिंग मैंने कर ली है। अब स्लीव में जो हमें पैटर्न बनाना है उसके लिए बाकी बचे हुए कपड़े में से हम सीधी पट्टियां निकालेंगे। यहाँ से पहले ये जो कटिंग है उसको हटा दें। अब इसमें से हम करीब छः इंच लंबी पट्टियां निकालेंगे। दोनों स्लीव्स के लिए हमें दो पट्टियां लेनी है। छः इंच पे निशान लगा दें और कपड़े की जो भी चौड़ाई है पूरी रहने दें। देखिए पट्टी के इस तरीके से दोनों तरफ हमें गैदर्स बनाने हैं और स्लीव का पैटर्न तैयार करना है। अब हम kurti की स्टिचिंग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर ओपन बटन प्लैकेट तैयार करेंगे। देखिए इस तरीके से दो इंच जो मैंने एक्स्ट्रा लिया था उसको इस तरीके से दो बार फोल्ड करके हम प्लैकेट बनाएंगे। जो बीच का कट है उसको बीच में रहने दें और इस तरीके से फोल्ड करके और सिलाई करें और प्लैकेट को तैयार करें। दोनों पट्टियों में हम इस तरीके से जो दो इंच एक्स्ट्रा लिया है उसे फोल्ड करेंगे। पूरा फोल्ड नहीं करना है, आधा इंच हमें बाहर की तरफ रखना है। करीब डेढ़ इंच तक फोल्ड कर लें।
देखिए जो प्लैकेट है वो कुछ इस तरीके से तैयार होगा। दोनों पट्टियाँ एक दूसरे के इस तरीके से ऊपर चढ़ा दें और यहाँ पर एक बड़ी सिलाई करके फ़िलहाल इन दोनों को यहाँ पर जोड़ दें, तो आपको पैटर्न तैयार करने में भी आसानी रहेगी और जो हम बॉट नेक कट करेंगे उसकी कटिंग में भी आपको परेशानी नहीं आएगी। अब देखिए यहाँ पर हम ये जालीदार लेस लगाएंगे। ये सीधे साइड में इस तरीके से लेस को रखें और कपड़े को इस तरीके से आधा इंच से भी कम कपड़ा फोल्ड करके और इस लेस को यहाँ पर फिक्स कर लें। दूसरी साइड भी सेम हम इसी तरीके से यहाँ पर लेस को लगा देंगे। अब जो फोल्ड किया हुआ कपड़ा है उसको इस रिविल सिविल टेप से यहाँ से चिपका देंगे। आप यहाँ सिलाई भी कर सकते हैं, मगर सिलाई से इतना अच्छा लुक नहीं आता, इसलिए मैंने यहाँ पर रिविल सिविल टेप लगाई है। और देखिए इस तरीके से जैसे एकदम ब्रांडेड कुर्तीज होती हैं उस तरीके का ये पैटर्न तैयार होगा। अब जो ये फ्रंट के साइड पैनल्स हैं उसको हम यहाँ पर जोड़ेंगे। तो देखिए फिर से इसको एक दूसरे के ऊपर चढ़ाएं। अब हम यहाँ पर इस तरीके से लेस को कपड़े से कवर करेंगे और सिलाई लगाकर यहाँ पर लेस को फिक्स कर लेंगे। दोनों तरफ मैंने इस तरीके से लेस लगा दी है। अब यहाँ भी हम रिविल सिविल टेप से इस कपड़े को चिपकाएंगे और ये फ्रंट का जो टॉप पार्ट है पूरा तैयार करेंगे। अब हम इसको इस तरीके से फोल्ड करेंगे और यहाँ पर फ्रंट का जो बॉट नेक है वो कट करेंगे। गले की चौड़ाई हमें सेम रखनी है चार इंच। गले की जो लंबाई है वो हम साढ़े तीन इंच रखेंगे। इन दोनों निशानों को मिलाकर यहाँ पर बॉट नेक का शेप दें और इसकी कटिंग कर लें। नेक की कटिंग करने के बाद अब यहाँ पर इस प्लैकेट को थोड़ा सा इस तरीके से सिलाई को खोल दें। अब दोनों तरफ के बॉट नेक को हमें तैयार करना है। इसके लिए मैंने ये सेम साइज़ की एक इंच चौड़ी पट्टी कट की है। देखिए इस तरीके से नेक के ऊपर इसे रखें और यहाँ से सिलाई लगाकर बॉट नेक को तैयार करें। यहाँ पर बाद में हम बटन्स लगा देंगे। बैक पैनल का जो भी नेक है वहाँ भी सेम साइज़ की पट्टी लें और सिलाई लगाकर बैक पैनल के नेक को भी तैयार कर लें।
दोनों साइड नेक तैयार करने के बाद अब हम दोनों पैनल्स को आमने सामने रखेंगे और शोल्डर लाइन से दोनों को जोड़ देंगे। यहाँ सिलाई लगा के दोनों को इस तरीके से जोड़ें। अब हम स्लीव्स तैयार करेंगे। स्लीव्स की कटिंग हमने पहले ही कर ली थी। स्लीव्स का जो ये पैटर्न है उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। स्लीव्स तैयार करने के बाद अब टॉप पार्ट में हम स्लीव्स लगा देंगे। स्लीव्स लगाने के टाइम भी ये ध्यान रखें कि स्लीव्स की जो हमने फ्रंट कटिंग की थी और टॉप पार्ट की जो फ्रंट कटिंग की थी दोनों आमने सामने होनी चाहिए। दोनों तरफ इस तरीके से आर्म राउंड पर स्लीव्स लगा दें। अब हम स्कर्ट तैयार करेंगे। अब देखिए स्कर्ट के लिए जो हमने कपड़ा निकाला था उसको चौड़ाई में मैंने फोल्ड रखा है। जो खुली हुई साइड है वहाँ पर हमें एक कट लगाना है। ये कट हमें छः इंच की लंबाई पे रखना है। छः इंच पे निशान लगाएं और हमने टॉप पार्ट में डेढ़ इंच सिलाई का रखा है तो यहाँ डेढ़ इंच तक हमें कट लगाना है। देखिए डेढ़ इंच गहरा इस तरीके से कट लगा दें। अब यहाँ पर स्लिट्स को हाईलाइट करने के लिए मैंने बॉटम में से सीधी पट्टियाँ निकाली हैं, तो उसे लगाने के लिए देखिए इस कपड़े को मैंने सीधा रखा है। स्लिट वाली साइड कपड़े को अंदर की तरफ फोल्ड कर लें। अब इसके ऊपर हम यहाँ पर जैसे मैंने दिखाया है इस तरीके से बॉर्डर को सिलाई लगाकर यहाँ पर चिपका दें। आप यहाँ एक इंच चौड़ी लेस भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपका सूट बॉर्डर वाला है तो आप यहाँ पर सूट बॉर्डर भी लगा सकते हैं। अब देखिए एक तरफ सिलाई लगाकर मैंने इसे यहाँ पर चिपकाया है। अब दूसरी साइड भी सिलाई लगाकर इस बॉर्डर को यहाँ पर कंप्लीट करें। इस पैनल के दोनों साइड स्लिट पर हमें इस तरीके से इस पट्टी को यहाँ पर लगाना है। यहाँ सामने वाली साइड भी सेम इसी तरीके से ही हम यहाँ पर इस पट्टी को यहाँ पर सिलाई करके और चिपकाएंगे। फ्रंट पैनल और बैक पैनल के दोनों स्कर्ट इस तरीके से तैयार कर लें। अब हम टॉप पार्ट और स्कर्ट को आपस में जोड़ेंगे। देखिए यहाँ पर साइड का हिस्सा प्लेन छोड़ें, सिर्फ बीच वाले हिस्से में हमें प्लेट्स बनानी है। देखिए इस तरीके से एक इंच गहरी मैंने यहाँ पर प्लेट्स बनाई है। आप यहाँ गैदर्स भी बना सकते हैं।
फ्रंट पैनल और बैक पैनल के दोनों टॉप पार्ट इस तरीके से स्कर्ट से जोड़ देने हैं। बैक में भी हम इस तरीके से बीच में प्लेट्स बनाएंगे। अब हमें kurti के जो साइड्स हैं वो बंद करने हैं साइज़ के हिसाब से। स्लीव से लेके हिप लाइन तक हम इस kurti को बंद करेंगे। यहाँ हमने डेढ़ इंच सिलाई का एक्स्ट्रा छोड़ा था, तो डेढ़ इंच तक हमें इस तरीके से सिलाई में अंदर दबाना है। हिप लाइन तक हम इस kurti के साइड्स बंद कर लेंगे, स्लीव से लेके हिप लाइन तक। इससे kurti की जो फिटिंग है वो भी अच्छी आती है और लुक वाइज भी ये अच्छी लगती है। अब देखिए स्लीव से लेके बस्ट लाइन, बस्ट लाइन से लेके वेस्ट लाइन, वेस्ट लाइन से लेके हिप लाइन तक हम इस तरीके से kurti के जो दोनों साइड्स हैं वो बंद कर लेंगे। सामने वाली भी साइड हम इस तरीके से डेढ़ इंच अंदर सिलाई में दबाएंगे। देखिए इस तरीके से ये साइड स्लिट्स तैयार हो चुकी हैं। अब हम kurti को नीचे से इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे। आधा इंच इस तरीके से दो बार फोल्ड करके और सिलाई लगा दें और kurti को कंप्लीट करें। देखिए जो जालीदार लेस हमने लगाई थी वो कुछ इस तरीके से दिखेगी। यहाँ प्लेकेट पर बटन होल और बटन्स बना देंगे। देखिए इस तरीके से ये ओपन प्लेकेट तैयार होगा। स्लीव्स का डिज़ाइन भी काफ़ी सुंदर है, साइड स्लिट्स भी हाईलाइट हो रही हैं। आप इसे प्लाजो या पैंट के साथ ज़रूर ट्राई करें, ये काफ़ी स्मार्ट लुक देती है। आपको मेरा ये कुर्ता डिज़ाइन कैसा लगा लाइक शेयर कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you watching for this video.